कि हैं अज़न करेंगे चप्टर नंबर टू रोमन नंबर में हम देखेंगे चार्ट बनाना की रोमन नंबर होते कैसे हैं तो बहुत इसी है सारे के सारे बस आपको पहले थोड़ी से नंबर पता होने चाहिए आपको यह जो वन ऐसे होता है इसको हम वन केरते हैं ठीक है यह होता है सिंबल यह होता है वी का वी का होता है 5 के लिए अच्छा यह वाला साइन होता है 10 के लिए अगर यह वाला रोमन नंबर में दीशा अगा तो यह किसको रिप्रेजेंट करेंगा यह करेंगा नाउ, L मतलब 50, C मतलब 100, और D मतलब 500, और M मतलब 1000, इसका मतलब यह हुआ, कि यह जो रोमन नमबर में alphabets है न, यह कितने यूज की हो है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो 7 जो है वो रोमन नमबर में, क्या यूज की हो है, alphabets, इसके इलावा कोई alphabets नहीं यूज होगा, इनी साथ alphabets को यूज करकर हम numbers बनाना सीखेंगे, तो देखते हैं, next, तो मैं आपको लिखना सिखाऊंगी वन को कैसे लिखते हैं तू को कैसे लिखते हैं वन अगर ऐसे मैंने वन बना दिया तो इसको हम वन बोलेंगे पते हैं अगर मैंने टू ऐसे वन मतलो तू आईज लगा दिये तो इसको हम कहेंगे तू अगर थ्री है तो इसको थ्री ही कहे बनाएंगे हम क्या करेंगे जो 5 है यह क्या होता है भी के आगे लगा गए अगर पन जो है वह क्या अगक लगा हुआ है तो वह 4 है अगर वी के ऐसे लगा हुआ है तो वो है 6 ठीक है आगे यह है 2 यह है 5 तो कितने बने 7 यह बना 5 और 8 8 ठीक है अब 9 जो है यह देखो इसके ज़्यादा तो हम यूज नहीं करेंगे न 1 को तो कैसे लिखेंगे 9 को 9 को हमने ऐसे भी नहीं लिखना no this is wrong तो हम कैसे लिखेंगे पहले 9 जो है न उससे पहले हम 10 देख लेते कितना है 10 है यह बला तो 9 के करेंगे इसके आगे हम 1 लगा देंगे ठीक है तो 9 के इस तरफ लेफ्ट वली साइड में हम लगा देंगे तो यह ब लिखना है न अगर इधर लगाएं तो क्या बनता है 9 अगर इधर लगाएं तो क्या बनता है 11 फिर वही कहानी रपीट हो रही है यह है 12 फिर आगे 3 बना दिये 10 और 3 कितने हुए 13 फिर आगे 10 और 4 यह 4 है यह 10 है तो कितना बना 14 यह है 10 और यह है 1 तो कितना बना 15 सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि 16 कैसे बनेगा मैं सारे बनाने सिखाऊंगी 16 है 16 कैसे बनता है 10 10 तो हो गया लेकिन अब हमें 6 भी चाहिए तो 6 कैसे होता है यह देखो पीछे वाले बोर्ड में आप ऐसी देखो तो यह हो गया 16 आगे 17 यह हो गया 17 10 और 7 17 यह 10 और 8 इस लिखना था 10 और 8 कितना हुआ 18 आगे 10 और 9 कितना हुआ 19 10 और 10 कितना हुआ 20 ठीक है तो यह था 20 कर अब वही कहानी रिपीट होगी जैसे 11 से स्टार्ट था ना बस इसमें 2X आ जाएंगे यह 20 होगा फिर आगे वही 1 2 3 4 5 6 9 जैसे 9 तक हम लिखते हैं वैसे लिखते हैं 29 तक आप ऐसे लिख लोगे ना तो 30 वाला कैसे लिखना है 30 व अब तर्टी वन के लिए वही कहानी रिपीट पिर से दुबारा थेटी वन के लिए हम क्या यूज करेंगे 3X साथ में 111 यह 33 हो गया ना वन हो गया 31 आगे लगा दिये 32 ठीक है तो ऐसे कर लोगे आप तो यह तो गया 39 तक तो आप लिख लोगे ऐसे रिपीट करके ना जैस लेकर 9 तक वह वाले नमबर उठा लेने साथ में यह 3 लगा देना है 30 वाला चलेगी लाइं तो 40 कैसे लिखना है 40 लिखने के लिए ना जैसे 4 लिखने के लिए 5 का यूज किया 40 लिखने के लिए 50 का यूज करेंगे ठीक है दिखाती हूं तो 40 लिखने के लिए 50 पताऊना चाहिए 50 है मैंने जैसे पहले बताया था आपको एल है तो 40 को कैसे लिखेंगेawat अच्छा एल में से इसमें से 10 माइनस करें तो 40 बनता तो जब sagte minus करना है तो कितने minus किए 10 किए ना तो इसके आगे कर दो इसका मतलब है जो 10 है वो L से minus है ठीक है जब भी कोई बड़े नमबर के पीछे कोई 10 लगा हो ना छोटा number इसका मतलब ये है कि इसमें से ये वाला number minus है ये बात आपने याद रखनी है मैं फिर से repeat कर जब भी कोई बड़े वाले नंबर के पीछे left वाले side कोई छोटा नंबर होगा तो हमेशा क्या होगा वो उससे minus होगा तो वो number बनेगा बड़े से छोटा minus करके देख लो 50 में से 10 minus किया then what will be the answer 40 ठीक है so we represent 40 with the use of 50 okay so ये था 50 तक 50 तक आप कर लोगे ना 1 2 3 लिखने है 59 तक हो जाएगा आगे 60 कैसे लिखोगे जो 60 है अब मुझे आप बता सकते हो I think कि 60 कैसे लिखोगे 60 को 50 के use से ही करना है ठीक है so we will write X in the right side of L okay so 50 के अगर आगे कोई 10 लिखा हो है तो ये प्लस है अगर पीछे उतना माइन आगे तो प्लस है तो ये 60 बना मुझे जब हमने 60 बनाना है 50 के आसपास कोई बनाना है ना 40 और 60 बनाने के आगे को प्लस ऊसे लगा देंगी उसल्एपाश के लगाने के लिए उसकेसे प्लस प्लस में प्लस में ठीक है और 500 आपको पताई है पिर बाद में 69 तक आप ऐसे लिख लोगे 69 तक आप लिख लोगे रिजना ड़िए जैसे बना 61 ये बना 62 ये बना 63 ऐसे ही करके आप 9 तक यूज तर लोगे इस नमबर को constant रहने देना ये वाला चेंज होता रहेगा 9 तक फिर आगे आगया 70 then 70 कैसे बनाना है हमने 70 वैसे ही बनाना है कि एक मिनिट बताती हूं ये क्या था 60 इसमें दस और एड कर दो राइट साड में एक और एक से लगा दो तो क्या बन गया 70 ठीक है ये 70 बन गया अब ये नमबर 70 को रिप्रेजेंट कर रहा है 71 2 3 कैसे बनाना है 71 ये ऐसे बन गया 70 और ये इसके आगे ये लगा दिया 72 ये लगा दिया 73 ठीक है 4 कैसे बनेगा ये बन गया 74 ये बन गया 75 ये बन आगे 6 77 78 9 की जगह ये वाला यूस कर लेंगे इसकी जगह तो ऐसे मतलब आप बना लोगे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी 70 हो जाएगा अब 80 कैसे बनाना है 80 बस वही इसके साथ 1 और एड कर लो कभी भी तीन से ज्यादा टाइन कोई भी अल्फाबेट रिपीट नहीं करना रोमन में जैसे ट्रिपल एक्स तक चल जाएगा ये दिखो ट्रिपल एक्स तक चल जाएगा ये है 50 ये 10 10 10 30 30 और 50 80 तो चल जाएगा 89 बना लोगे आपर बड़े अराम से फिर 90 की बात आगी 90 किसके 100 के ना तो 100 का कौन सा होता है अल्फाबेट 100 का कौन सा होता है कि 100 का हम यूज करते हैं सी रॉमन नंबर्स में सी यूज किया जाता है तो 90 बनाने के लिए क्या करेंगे हम 100 में से 10 माइनस करेंगे तो इसके आगे हमने x लगा दिना है c के आगे x लगाना है तो left side में तो ये बन गया 90 ये रिप्रेजेंट करेगा 90 को और c रिप्रेजेंट करेगा 100 को 99 तक लिख सकते हो वही इसके आगे वही 1,2,3,4,5,9 तक करना है 100 के आगे भी आपने ऐसे करना है c1 क्या बना 101 c22 102 ऐसे करके आपने 9 तक 109 तक बना लेना है लेकिन जब बात आएगी 110 की तो 110 कैसे बनाना है आपने कैसे बनाओगे 100 वाला उठाया नमबर कौन सा है 100 वाला कौन सा है भी c तो उसके आगे हमने 10 ही एड़ करने है 10 एड़ करने के लिए राइट साइड में क्या लगा देना है 10 तो कितना x लगेगा तो ये बन गया 110 ओके cx रिपरेजेंट 110 तो 110 को दे 190 तक लिख लोगे आप ठीक है वही 1 2 3 4 5 6 ऐसे लिख लोगे आगे 119 से 120 लिखना है न तो 120 कैसे लिखोगे 100 प्लस x प्लस x 100 प्लस x प्लस x लिखोगे तो ये गया बना ये है 100 ये है 10 और इस वन इस अलसो 10 तो डिस रिपरेजेंट्स 100 कितना बना ये 20 अंडर्स्टेंड तो 120 से 129 तक लिख लोगे ऐसे विटा आपने देखो 100 तक तो आपने देख लिया ना तो ऐसे ही आपने क्या करना है सी के आगे लगाते जाना है बताती हूं रूप जाओ ऐसे करती हूं 100 में आपको टेबल कल सिखाती हूं अब भी तक आप 100 ये 50 तक देख लो कल मैं सिखाऊंगी आपसे 150 से लेकर आगे 1000 तक आपको ये क्लियर हो गया तो एक्सरसाइज तो ऐसे हो जाएंगी ओके तो ये था आपका आज करका आप देखो ये वाला कि मैं एक बार आपको सारे कि सारे वाइट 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 दिखा देती हूं ठीक है ये मैंने बताया था कि कि अलफाबेट को क्या क्या अब बोलते हैं फिर मैंने बताया ये फिटीन आगे पता ही ना आपको तो ये आप कर लोगी बार चापको कर देखाए पस्थार अपको कर दोगे के अपको सारे बताया कि सारे की अ पलुट कर देखाएट तो ये ठावाबेट देखाएबगगगा अपको